Hello hi guys, this is Krrish Inkhiya. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन और ख़ास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Driving Licence के अंदर mobile number kaise change kar सकते हैं। अगर आपके Driving Licence के अंदर आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है, लिंक नहीं है, तो आप उसको कैसे लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों Driving Licence में मोबाइल नंबर लिंक करने का या चेंज करने का क्या फ़ायदा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे दोस्तों आप कभी कभार अपने आधार कार्ड को ऑनलाइन प्रूफ के रूप में उपयोग करते हो, तो उसके बदले में एक आपके मोबाइल फ़ोन पे जो आधार कार्ड से लिंक होता है उस पर ओटीपी आता है। वो ओटीपी डालने के बाद आप उसको प्रूफ के रूप में उपयोग कर सकते हो। ठीक उसी प्रकार से हम दोस्तों Driving Licence का भी ऑनलाइन प्रूफ के रूप में उपयोग करते हैं। पर दोस्तों अगर उसमें आपका मोबाइल नंबर अटैच नहीं होगा या फिर आपका जो मोबाइल नंबर लगा हुआ है वो नंबर आपका बंद हो चुका है या किसी और के पास चल रहा है, तो दोस्तों आप उसका ओटीपी कैसे डालोगे। तो दोस्तों इसी वजह से आज मैं आपको बता रहा हूँ कि आप Driving Licence के अंदर अपना मोबाइल नंबर कैसे चेंज कर सकते हो या नया नंबर कैसे ऐड कर सकते हो। दोस्तों आप इस वेबसाइट का उपयोग अगर आपके अपने मोबाइल फ़ोन में करोगे तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र के अंदर डेस्कटॉप साइट कर लेना है। और दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो और यहां पर अपने Driving Licence में अपना मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको अपनी स्टेट चूज़ कर लेनी है और उसके बाद आपको अदर के ऑप्शन में जाना है। अदर के ऑप्शन में जाओगे तो दोस्तों यहाँ पर मिलेगा आपको मोबाइल नंबर अपडेट, ये ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, अदर के अंदर मिलेगा आपको। यहाँ पर क्लिक करना है अदर पे। तो जहाँ पे आपको मोबाइल नंबर अपडेट का ऑप्शन है उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको तीन ही ऑप्शन दिखाई देंगे। एक तो जैसे Driving Licence, लर्निंग लाइसेंस और कंडक्टर लाइसेंस। तो दोस्तों यहाँ पर आपको Driving Licence पे क्लिक करना है और जो Driving Licence का नंबर है, इशू डेट है, वो आपको Driving Licence के ऊपर मिल जाएगी, जो बिल्कुल बैक साइड में लिखी होगी, इशू डेट के नाम से कुछ लिखा होगा, तो वो डेट आपको यहाँ पर डाल देनी है। ठीक है दोस्तों, और वो डालने के बाद आपको यहाँ पे Driving Licence नंबर डालना है और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। तो तीनों के अंदर दोस्तों मैं आपको ड्राइविंग इशू डेट और डीएल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के आपको बताता हूँ आपको आगे क्या करना है। तो दोस्तों मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ और डीएल नंबर डाल लिया है। तो ये डालने के बाद दोस्तों अब आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको लाइसेंस नेम आ जाएगा, फादर नेम आ जाएगा और लाइसेंस का नंबर आ जाएगा और बर्थ डेट आ जाएगी आपकी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो सामने है वो अगर आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर अटैच होगा तो यहाँ पे आ जाएगा, नहीं आएगा तो ये खाली कॉलम होगा। अब आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू मोबाइल नंबर अपडेट करना है, एक यानी कि आपको यहाँ पर दो बार एक मोबाइल नंबर को दो बार यहाँ पे डालना है जो मोबाइल नंबर आपके पास चल रहा है।
तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ पर एक बार mobile confirm confirm mobile number में और डाल देता हूँ। जैसे हम डालेंगे इस पर और यहाँ पर आपको रीजन सेलेक्ट करना होगा तीसरी कॉलम में। रीजन में दोस्तों आप लिख सकते हो जो आपको जैसे my number, old number closed, update new number, ऐसा कुछ लिख सकते हो। और दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ओटीपी आएगा। ओटीपी पे आप, अगर आपको नहीं आता तो आप नीचे रिसेंड पे क्लिक करके यहाँ पर ओटीपी मंगवा सकते हो। तो दोस्तों ये ओटीपी यहाँ डालने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे आप वेरीफाई पे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके Driving Licence से लिंक हो जाएगा, यानी सक्सेसफुली अपडेट हो गया है आपका मोबाइल नंबर आपके Driving Licence के साथ। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने मोबाइल नंबर को अपने Driving Licence में लिंक कर सकते हो। अगर आपका लिंक नंबर है तो आप वहाँ पर अपना नंबर चेंज कर सकते हो। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों अगर आपको।